हेलो दोस्तों, मैं सुमन और आज हम बात करेंगे React में web workers के बारे में। तो सबसे पहले web worker होते क्या हैं, कई बार ऐसा होता है कि आपको CPU-intensive टास्क करना होता है, जैसे आ, कोई कैलकुलेशन है बहुत सारे मतलब ह्यूज डेटा पे, या फिर कई बार होता है कि बैकग्राउंड सिंकिंग चली होती है, जैसे आ, कोई टेबल है जिसमें रियल टाइम डेटा अपडेट हो रहा है बार बार, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है कि अगर आप जो आपका मेन थ्रेड है जो application चला रहा है, जो मतलब ब्राउज़र को मेन थ्रेड मिलता है, तो अगर मेन थ्रेड को आप उसमें बिजी रखेंगे तो क्या होगा कि आपकी जो application है वो हैंग होना स्टार्ट हो जाती है, फ्रीज़ हो जाती है उस टाइम तक जब तक कोई प्रोसेस एग्जीक्यूट हो रही है या कोई ब्लॉक ऑफ कोड जो है वो एग्जीक्यूट हो रहा है। तो उस केस में हम क्या करते हैं कि web workers को यूज़ करते हैं। ये क्या होते हैं, ये बैकग्राउंड प्रोसेसेस होती हैं, एक वर्कर थ्रेड बन जाता है, मतलब अलग होता है ये, और ये सीपीयू के जो हमारे कोर्स होते हैं उनको यूज़ करता है, ठीक है। तो मेन थ्रेड हमारा विदाउट एनी इंटरप्शन अपना काम करता रहता है, ठीक है। तो आ, उस केस में ये आ, बहुत ही ज़्यादा काम आता है। और ये web worker है दोस्तों, ये सर्विस वर्कर नहीं है। सर्विस वर्कर अलग होता है, वो आपको पता होगा कि application को ऑफलाइन वगैरह बनाने के लिए यूज़ होता है, वो इससे अलग होता है। तो ये बैकग्राउंड में काम करता है। तो इसका थोड़ा सा देख लेते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो ये एक डायग्राम है, इससे आप समझेंगे। ये है मेन स्क्रिप्ट जो हमारी application होती है, जो मतलब मेन application का कोड चलता है, और ये है वर्कर का कोड, ठीक है। तो इसमें माना कि मैसेज इवेंट को इसने जैसे ही लोड हुआ है ये मैसेज इवेंट को लिसन कर रहा है, ठीक है। प्रोसेस करेगा मैसेज, मैसेज भेज देगा, आ, मतलब मैसेज भेज देगा ये वर्कर को, ठीक है। वर्कर यहाँ पे मैसेज रिसीव करेगा, प्रोसेस करेगा मैसेज को, और जो भी इसके पास रिजल्ट होगा वो इसको भेज देगा। तो इस तरह से ये चलता है। मतलब प्रोसेसिंग के लिए हम लोग डेटा भेज देते हैं जो हमारा वर्कर होता है उसको, और यहाँ पे हमारा जो मेन थ्रेड है वो अपना काम करता रहता है। जैसे वो प्रोसेस होकर रिजल्ट आता है हम लोग उसको यूआई पे दिखा देते हैं, ठीक है। तो ये है सबसे बड़ा, सबसे बड़ी चीज़। और इसके लिए मैंने एक डेमो application बनाई हुई है जिसमें हमारे पास में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रिकॉर्ड्स हैं, ठीक है। हमने इनको सॉर्ट करना असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में। पच्चीस हज़ार रिकॉर्ड्स को थोड़ा टाइम लगेगा और ये थोड़ा CPU-intensive टास्क होगा, तो हम लोग इसको करेंगे web worker के द्वारा। और इसमें हम लोग इम्प्लीमेंटेशन भी सीख लेंगे। इसमें ये कोड है, डिज़ाइनिंग के लिए बूटस्ट्रैप यूज़ कर रहे हैं, और जो डेटा है उसके लिए हम लोग एक पैकेज होता है फेकर करके, तो फेकर का यूज़ करेंगे और इससे हम लोग डेटा बना रहे हैं, ठीक है।
तो ये है हमारा आ, क्या बोलते हैं मेन चीज़, ठीक है। और अभी हम क्या करेंगे, वैसे तो आपको पता होगा मेन तो ऐसे ही होती है सॉर्टिंग, पर हम इसको web worker के थ्रू करेंगे। तो web worker में जो आ, सबसे पहला काम होता है वो होता है हमें एक फ़ाइल बनानी पड़नी सोर्स के अंदर, ठीक है। और उसका नाम मैं रख देता हूँ app dot worker dot J S, ठीक है। इसके अंदर थोड़ा सा कोड लिख लेते हैं। ये हमारी फाइल है वर्कर डॉट जे एस, ठीक है। इसको मैं करता हूँ एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट और यहाँ से मैं एक एरो फंक्शन कर देता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर थोड़ा सा कोड लिखेंगे। सबसे पहले सेल्फ, सेल्फ होती है विंडो, ठीक है, जो विंडो ऑब्जेक्ट होता है, ऐड इवेंट लिसनर, और इसमें मैं कर देता हूँ मैसेज, ठीक है। तो ये मैसेज को लिसन करता रहेगा, जो भी हम लोग यूआई से मैसेज भेजेंगे ये उस पर काम करेगा, ठीक है। तो इसमें अगर ई इवेंट अगर है ही नहीं तो ये सीधा इसको रिटर्न कर देगा, ठीक है। और अगर है तो हम उसका कोड थोड़ी देर बाद लिखते हैं, जो भी हमारा लॉजिक होगा। इसके अलावा एक और फाइल बनेगी सोर्स के अंदर ही, और उसका नाम होगा web worker dot J S, ठीक है। इसमें भी हम थोड़ा सा कोड लिखेंगे, तो उसको हम लोग अभी लिख लेते हैं। इसमें भी हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे, मैं उसी को कॉपी कर लेता हूँ जो अभी हमने लिखा था, क्योंकि थोड़ा सा सिंटैक्स सेम ही होगा, ठीक है। और आपको पता ही होगा कि जो web worker होता है वो एक कंस्ट्रक्टर होता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्लास डिफाइन करेंगे, क्लास web worker, ठीक है। और इसके अंदर ले लेंगे एक कंस्ट्रक्टर, कंस्ट्रक्टर के अंदर हमारे पास में आएगा वर्कर, ठीक है। और यहाँ पे मैं ले लेता हूँ const code equal to worker dot to string, ठीक है। इसको हमने स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर लिया और इसके नीचे मैं इसको ब्लॉब में कन्वर्ट कर लेता हूँ, blob equal to new blob object, ठीक है। ब्लॉब के अंदर हम लोग पास कर देंगे एक एरे, इसके अंदर स्ट्रिंग में ब्रैकेट, ठीक है, जो हमारी फंक्शन वाली ब्रैकेट होती है, इसके अंदर पास करेंगे कोड, जो ऊपर वाला कोड है, फिर से प्लस कर, मतलब एक और वही वाली ब्रैकेट ऐड कर देंगे, ठीक है। और इसके साथ में हम लोग जो हमारा फंक्शन एग्जीक्यूट होने वाला होता है उसको कर देंगे, ठीक है। ये हो गया। इसके यहाँ से हम लोग रिटर्न कर देंगे न्यू वर्कर, ठीक है। और यहाँ पे U R L dot create object U R L और इसमें पास कर देंगे ब्लॉब को, ठीक है। तो ये हमारा कोड है जो आ, मतलब इसको हम लोग यूज़ करेंगे और इसमें जो वर्कर हमारा होगा वो यहाँ से उठाएगा ये, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। और अभी हम लोग इसको जो हमारा ये ऐप डॉट जे एस है इसमें इसको कॉल करते हैं कि इसमें कैसे इसको डिफाइन करना है। तो सबसे पहले इंपोर्ट कर लेते हैं, इंपोर्ट वर्कर फ्रॉम, ये आएगा ऐप डॉट वर्कर, ठीक है। और जो एक और होगा इंपोर्ट web worker, ये आएगा फ्रॉम web worker, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग इसको इंपोर्ट मतलब डिफाइन कर देते हैं क्लास को। तो मैं छोटे में ले लेता हूँ इसको, web worker equal to new web worker, जो हमारा कंस्ट्रक्टर था उसमें हम लोग पास कर देंगे जो हमारा वर्कर है, ठीक है। जो हमने वर्कर जो हमारा app dot worker dot J S के अंदर है, और ये यहाँ से हमें रिटर्न कर देगा, ठीक है। अभी हम लोगों ने जो हमारा web worker है उसमें हमने यूज़र्स पास करने हैं और इनको वो करना है असेंडिंग या डिसेंडिंग। तो दो चीज़ें होंगी, एक तो यूज़र्स और एक टाइप होगा असेंडिंग या डिसेंडिंग, ठीक है। तो उसका हम लोग लॉजिक लिख लेते हैं। तो मैं अपने web worker के अंदर गया, ठीक है। यहाँ पे मैं कर लेता हूँ, मेरे को दो चीज़ें मिलेंगी यहाँ पे, एक तो यूज़र्स और दूसरा टाइप, ठीक है। और मैं ये मेरे को मिलेंगे ई डॉट डेटा के अंदर जो भी इवेंट है ऊपर, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ if type equal to ascending आया, ठीक है। मैं इसको शॉर्ट में लिख रहा हूँ ए एस सी, तो हम लोग यहाँ हैंडल करेंगे, एल्स जो भी आएगा वो यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ से हम लोग आ, इसमें एक पोस्ट मैसेज होता है फंक्शन, ये क्या करता है, ये जो भी मैं यहाँ से भेजूँगा, ठीक है, ये इसको हम लोग वहाँ पे गेट कर लेंगे, ठीक है। ये जो भी मैं डेटा यहाँ से भेजूँगा हमें वो कंपोनेंट पे मिल जाएगा, ठीक है। आप ऊपर पढ़ भी सकते हैं, ये विंडो ऑब्जेक्ट से कनेक्टेड होता है, तो हम लोग इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। तो मतलब ये हुआ कि जब ये एग्जीक्यूट होगा यहाँ से जो मैसेज आएगा, जब जो हम लोग इस कंपोनेंट में लिसन कर रहे थे मैसेज को, वहाँ पे हमें ये रिजल्ट में मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग अपना लॉजिक लिख लेते हैं। जैसे यूज़र्स को मैंने सॉर्ट करना है तो मैं यूज़र्स डॉट सॉर्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे ए बी ले लेते हैं दो, और ए डॉट हमने करना है कमेंट काउंट के हिसाब से, जो हमारे पास में ये है। सॉर्ट हम लोग करेंगे कितने कमेंट्स है किस यूज़र के लिए, तो comment count minus B dot comment count, ठीक है। और डिसेंडिंग में हम लोग इसका ऑपोजिट कर देंगे, ठीक है।
तो ये हो गया हमारा लॉजिक। अभी हम देखेंगे कि इसको अपने कंपोनेंट में कैसे हमने कॉल करना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले तो उसी वर्कर को कॉल करेंगे। मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है। तो जो हमारा web worker है उस पर मैंने किया पोस्ट मैसेज का जो फंक्शन है, जो यहाँ पे हम लोग यूज़र भेज रहे हैं इससे, और वहाँ से हम लोग क्या भेजेंगे, यूज़र्स और टाइप, ठीक है। तो मैं यहाँ से अपने web worker को भेज दिया ऑब्जेक्ट में, एक तो यूज़र्स और टाइप। टाइप में मैंने भेज दिया ए एस सी, जो असेंडिंग के लिए हमने वहाँ पे यूज़ किया है। और यहाँ पे मैं एक मेरा स्टेट में मैंने लिखा हुआ है सेट इज सॉर्टिंग ट्रू हो जाएगा, ठीक है। और इसके नीचे मैं करूँगा web worker dot add event listener, ठीक है। और इस पर मैं करूँगा मैसेज लिसन, और इसमें मेरे पास में आएगा इवेंट, ठीक है। और इवेंट डॉट डेटा के अंदर में मेरे पास में सॉर्टेड रिजल्ट आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे ले लेता sorted list equal to event dot data, ठीक है। और ये जो सेट इज यूज़र्स है, सेट यूज़र्स है, इसमें हम लोग ये वाली सॉर्टेड लिस्ट पास कर देते हैं, और जो आ, ये है इस सॉर्टिंग वाले को हम लोग कर देते हैं फॉल्स, ठीक है, कि सॉर्टिंग हो चुकी है। और यहाँ से हम लोग कर देते हैं रिटर्न, ठीक है। और इसी को हम लोग कॉपी कर लेते हैं, और यहाँ पे मैंने असेंडिंग की जगह मैंने ले लिया डिसेंडिंग, तो मैंने इसका शॉर्ट कर दिया डी ई एस सी, ठीक है। और ये हमारे पास में हो गया, ठीक है ये। और इसके अलावा एक और चीज़ याद रखनी है कि जो हमारा यूज़ इफेक्ट है उसके अंदर में हमने क्या करना है कि जब ये कंपोनेंट अनमाउंट होगा तो ये इस web worker को लिसन करना बंद कर देगा, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग कोड लिखेंगे। आपको पता होगा अनमाउंट के लिए एरो फंक्शन रिटर्न करना पड़ता है, तो इसमें कर देना web worker डॉट टर्मिनेट, ठीक है, ये फंक्शन यूज़ होता है। तो ये हमारा हो गया। अभी हम लोग एक बार इसको टेस्ट कर लेते हैं। मैं यहाँ पे गया, आ, ये बोल रहा है यहाँ पे हम लोग सेल्फ यूज़ नहीं कर सकते, तो इसको हम लोग चेक कर लेते हैं।
तो ये दोस्तों हमारे पास में इसलिए आ रहा है क्योंकि ई एस लिंट की वजह से ये एरर आ रहा है मेरे पास में। तो मैं इसको क्या करता हूँ, डिसेबल कर देता हूँ। अगर आपके पास में ये आ रहा है तो आप भी इसको डिसेबल कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि ई एस लिंट के कुछ एरर्स होते हैं जिनकी आ, मतलब हमें ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ये चलना चाहिए, ठीक है। तो अभी हमारा application चल गई। अभी आप देखेंगे आपका इनिशियल डेटा लोड हो गया। अभी आप देखेंगे तो रैंडम कमेंट्स हैं, जैसे इस पर फोर्टी टू है, सेवेंटी टू है, नाइन्टी सिक्स हैं। हमें असेंडिंग में करना है तो मैं इस पर क्लिक किया, ये सॉर्टिंग हो रही है, सॉर्टिंग कंप्लीट होगी तो असेंडिंग में ये देखिए ज़ीरो ज़ीरो और ये हमारे टोटल पच्चीस हज़ार रिजल्ट्स हैं। तो मैं जैसे जैसे नीचे करूँगा ये असेंडिंग ऑर्डर में एंड में हंड्रेड होंगे, क्योंकि मैंने लिमिट सेट की है ज़ीरो टू हंड्रेड, ठीक है। तो असेंडिंग तो ठीक चल रहा है। अभी हम लोग डिसेंडिंग भी चेक कर लेते हैं। मैंने डिसेंडिंग किया, सॉर्टिंग होने लग पड़ी है और अभी आप देखेंगे डिसेंडिंग में आ गया। सबसे पहले हंड्रेड वाले होंगे और इसके बाद ये घटते हुए क्रम में होंगे। तो आप देखेंगे एंड में थ्री वाले हैं और ज़ीरो वाले हैं। तो web worker दोस्तों ऐसे काम करता है। इसके लिए यही कोड है। अगर आपकी जो भी नीड है, बाकी कोड तो सेम ही रहेगा। आपको यहाँ पे web worker के अंदर में लॉजिक चेंज करना पड़ेगा जो भी आपको प्रोसेस करवाना है यहाँ पे। और अगर आपको मल्टीपल मतलब जगह पे ये चाहिए तो आप इसको उतनी ही बार डिफाइन कर सकते हैं हर एक कंपोनेंट में और इसको यूज़ कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और इतने ज़्यादा मैं नहीं यूज़ करता, मतलब अननेसेसरी जगहों पे भी नहीं यूज़ करना। कई बार यूज़ करना पड़ जाता है, जैसे आपको आप कोई डेटा है बहुत ही जैसे होता है सॉकेट से डेटा आ रहा है कॉन्टीन्यूसली हर एक सेकंड में चेंज हो रहा है, जैसे मैसेजेस आ रहे हैं हर एक सेकंड में और आपके पास में आ, इतना वो नहीं है, क्योंकि इतने जैसे एक सेकंड में दस दस मैसेज आ रहे हैं तो उससे क्या होता है कि application, क्योंकि आप उन मैसेजेस को कहीं ना कहीं सेव कर रहे हैं और उनको फिर क्या कर रहे हैं यूआई पे दिखा रहे हैं, तो उनको सेव करने में किसी यूज़र को सेव करना है या जैसे आपने इंडेक्स डीबी के अंदर किया है तो उसमें क्या होता है प्रोसेसिंग में बहुत ज़्यादा टाइम, मतलब वो थोड़ा सा टाइम लेता है और उसकी वजह से क्या होता है application थोड़ी लैगी लगती है। तो उस केस में आपको ये वाली चीज़ बहुत काम आएगी, ठीक है। कोई क्वेश्चन होगा तो आप पूछ सकते हैं, आ, कोई टॉपिक की सजेशन होगी तो भी आप बता सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही था। Thank you, bye.